हेलो फ्रेंड्स एक नई वीडियो के साथ मैं नरेंद्र एक पर फिर हाजिर हूँ आपके लिए अन्वॉक्सिंग चैनल में जहां पर आज हम बात करेंगे जैबरोनिक के इस बायरलेस माउस की काफी यूजफुल माउस है और बहुत कम कीमत में मैंने इसको अमिजन से पर्च आज की वीडियो में इसकी अर्वॉक्सिंग के साथ इसी की बात करेंगे तो यहां पर यह है जैबरोनिक का माउस जो की एक बायरलेस माउस है और इसका जो मॉडल नंबर है वो है जैड इवी डैस प्लश यहां पर इसका देख सकते हैं एडप्टर अलग से दिया गया है सा हाई प्रोसेस प्रोसेंग माउस है और साथ इसमें पावर सेविंग मोड दिया गया है इसके अंदर जो बैटरी डालेंगे वह जो है पावर सेविंग की वज़े से बहुत लंबी उसकी जो है लाइफ रहेगी पीछी की तरह बात करें तो यहां पर कुछ इसके दूसरे डि जो है 6-25 यहां पर देख आते बहुत चांदा पुराना जो है यह माउस नहीं है साथ यहां पर इसकी कंप्लेन और वारंटी सी जोड़ी कुछ तिल्ट दी गई है चलिए जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं और इस माउस की क्वालिटी की बात कर लेते हैं इस तरह से यह हो माउस और यह एड़प्टर तो सबसे पहले बात करें इसके एड़प्टर की तो एक USB एड़प्टर है जो आप अपने लैप्टॉप में अपने कंप्पूटर में PC में आप इसको फिक्स कर पाएंगे और यह PC के पावर के साथ ही इसमें पावर आता है यानिकि इसमें आपको बैटरी या सेल डालने की जूरत नहीं है अलक से यहां पर बात करें हम इस माउस की सबसे पहले अगर इसकी बिल्ट क्वालिटी की बात करें तो काफी अच्छी बिल्ट क्वालिटी है नजर आ रही है और हाथ में पकड़ने पर भी एक प्रीमियम टाइप का फील आ रहा है खासकर लोजिटेक के जो माउस हैं काफी पॉपुलर माउस रहते हैं उसी तरह की इसकी क्वालिटी जो है वो यहां पर दिख रही है यहां अगर बात करें तो इसमें आपको तीन क्लिक मिल जाती है पहली क्लिक दूसरी क्लिक लैप और राइट के साथ यहां पर जो एक स्क्रॉल है स्क्रॉल में भी आपको यह क्लिक मिल जाती है साथ ही स्क्रॉल यह जो है वो स्क्रॉल करने का काम तो करेगा ही पीछे की तरह बहर बात करें तो यहां पर यह जो है यह आपको सेंसर वाला एरिया है और इसके बाद इसका जो बैटरी वाला पोर्शन है वो इस तरह से आपको इसको फल न पड़ेगा और इस तरह से यह अलग हो जाता है तो यहां पर आपको एक 3A बैटरी इसमें लगाने पड़ेगी, यह अच्छी बात है कि इसमें बैटरी जो है वो 3A बैटरी है तो बड़ी ही आराम से जो एविलेवल हो जाती है, रिजनेवल भी रहती है और उसकी लाइब भी काफी अच्छी रहती है, साथ ही यहां पर यह यह दिए पौर्शन आप देख रहे हैं आपर एडप्टर के लगाने के लिए अगर आप चाहने यह जो एडप्टर है इसको यहां पर अपने साथ इस तरह से test करके ढख सकते हैंसे नसमें बें कर सकते हैं तो जब कभी आप search säderपटर को साथ में लेकर चलेंगे तो आ बैटरी भी आपको इस तरह से क्पीच के बाहर देखा देता हूं है तो यह बैटरी हमारे पास है एक और इसको हम जल्दी से यहां जैसी मैंने बैटरी को इंस्टॉल किया यहां पर एक रेड लाइट आप देखेंगे ब्लिंक करती है यह देखें यह लेड लगने के बाद क्या है कि एड़प्टर आप लैप्टॉप में फिक्स करेंगे यह जो है बैटरी काम करना शुरू कर देगी और जहां तक इसकी कीमत की बात है तो इसको मैंने अमिजन से 299 यानि 300 रुपे में पर्चेस किया है यह लजिटेक के वाइरलेस माउस की दूला में बहुत सस्ता है क्यों लजिटेक का जो माउस है वो उसकी जो कहना चाहिए जो सबसे स्टार्टिंग माउस है उसका वाइरले तो यार आप अपने लिए एक बहतर माउस की तलास कर रहे हैं और आपका बजट कम है तो मैं कहूंगा कि यह जैब्रोनिक का माउस बाइलेस माउस एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है काफी कॉंपैक्ट माउस है छोटा माउस है ट्रैबलिंग भी वैसे रखके आराम से ट्र करता है तो कुल में लाके मेरा सेजेशन है कि आप इस जैब्रोनिक के माउस की तरफ जा सकते हैं मैं इसको लंबे समय से इस्तमाल कर रहा था और एक करीब चार साल के बाद इस माउस में थोड़ी शी जो है क्लिक वगरा करने काम करना बंद कर दिया था जिसके बाद मैंने इस सेम ओडर को मैंने फिर से माउस को फिर से ओडर किया है तो और उमीद है कि एक बाद फिर यह कंसे कम तीन चार साल का बैक अप देगा जाहिर सी बात है चार साल में दो सो निन नियार रप है पूरी तरह वसूर हो जाए तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही एक नए वीडियो के साथ जल्द हाजर होंगे लेकिन उसके पहले अगर आपने हमारी चैनल को लाइक नहीं किया है तो प्लीज माउस की मदद से थोड़ा से चैनल के पास जाके एक बटन दबा दें और हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब कर दें ताकि हमारे वीडियो आप त जल्द मिलेंगे तब तक नौशकार जय इंद जय भारत